हेलो स्टूडेंट, चलिए स्टार्ट करते हैं एक्सरसाइज 1.1 का क्वेश्चन नंबर 13 देखते हैं क्या है। क्वेश्चन नंबर 12 की तरह ही है ये भी। Show that the relation are defined in the set A of all polygon. पिछले क्वेश्चन में ट्रायंगल की बात कर रहा था, यहाँ पे हमें कोई भी पॉलीगन शेप दे दी। क्या है रिलेशन? P1 और P2 दो पॉलीगन शेप हैं, such that P1 and P2 have same number of sides, कि दोनों पॉलीगन के अंदर सेम नंबर ऑफ साइड होनी चाहिए। Is an equivalence relation, क्या ये रिलेशन हमारा इक्विवेलेंस है, देखना है हमें। What is the set of all elements in A related to the right angle triangle T with side 3, 4 and 5। इसको बाद में देखेंगे, पहले ऊपर वाले पार्ट को देख लेते हैं क्या ये इक्विवेलेंस है या नहीं है। बिल्कुल सिंपल है, देखो ध्यान से। यहां पे हमें क्या करना है, सॉल्यूशन इसका देखते हैं। सबसे पहले सेट देखो बच्चों क्या दे रखा है। Relation is equal to such that P1 और P2 दो पॉलीगन का रिलेशन हमें दे रखा है, such that P1 and P2 have same side, same sides. तो हमारे रिलेशन के अंदर पेयर क्या क्या बनेंगे वो बना लो। मान लो एक ये सेट हो गया हमारा P1 P2, इसकी सेम क्रॉस प्रोडक्ट करेंगे P1 P2 से। अगर हमें सिंगल सेट दे रखा हो ना तो सेम वैसे ही सेट से हम क्रॉस प्रोडक्ट करके एलिमेंट्स निकाल लेते हैं रिलेशन के। P1 का P2 से, P1 का P1 से, P2 का P1 से, P2 का P2 से, तो क्या रिलेशन बन गया P1 P1, P2 P2, P1 P2 और P2 P1। ये रिलेशन हमारे पास आ गया। अब इससे हम लिखेंगे यहां पे फर्स्ट में P1 P2, ओ, P1 P1 और P2 P2 relation के अंदर प्रेजेंट है। So this relation is is reflexive. ये हो गया भाई हमारा रिफ्लेक्सिव रिलेशन। सेकंड वाले पे चलते हैं। अब यहां पे देखो P1 P2 और इसका उल्टा P2 P1 दोनों प्रेजेंट है। P1 P2 और P2 P1 belongs to R, so this is symmetric. तो ये रिलेशन सिमेट्रिक भी है भाई, ये भी क्लियर हो गया। थर्ड वाले पे चल पड़ते हैं। अब थर्ड वाले के को प्रूव करने के लिए हमारे पास क्या होना चाहिए, थ्री एलिमेंट्स प्रेजेंट होने चाहिए और थ्री के पेयर्स होने चाहिए। क्यों होने चाहिए, ध्यान से देखो। उसमें क्या होता है बच्चों, ट्रांजिटिव में ए कोमा बी अगर बिलोंग्स टू are है और B comma C belongs to R है, तो ए और सी का पेयर भी हमारा क्या होना चाहिए, बिलोंग्स टू are होना चाहिए, तभी हम उसको ट्रांजिटिव कह सकते हैं। इसका मतलब ए बी सी, यहां पे हमें तीन पॉलीगन एज्यूम करने के चलने पड़ेंगे थर्ड केस के लिए। तो क्या होगा यहां पे P1 और P2 belongs to R है। P1 P2 क्या है, ये रहा, कहां गया हमारा, ये रहा, ये बिलोंग्स टू आर है, रिलेशन में प्रेजेंट है, मतलब P पॉलीगन P2 के इक्वल है। और हमने एज्यूम कर लिया कि P2 पॉलीगन किसी P3 पॉलीगन के भी रिलेशन में है, मतलब P2 और P3 भी हमारे इक्वल है, सेम नंबर ऑफ साइड के पॉलीगन है। तो भाई देखो P1 और P3 भी तो हो जाएंगे, P1 और P3 भी क्या हो जाएंगे हमारे बिलोंग्स टू आर। अगर यहां पे हमें 3 यहां पे पॉलीगन दे रखे होते तो, क्योंकि दो पॉलीगन से तो हम लिख नहीं सकते, इसको प्रूव नहीं कर सकते, हमें 3 एज्यूम करने पड़ेंगे। देखो अब कैसे हुआ, P1 और P2 की अगर मान लो साइड्स इक्वल है और P2 P3 के इक्वल है, तो हमारा P1 P3 भी तो इक्वल हो जाएगा। ये बस समझाने के लिए, ये लिखना नहीं है। तो हो गया ना ये भी रिलेशन के अंदर प्रेजेंट। तो यहां पे क्या लिख देंगे, सो दिस इज ट्रांजिटिव। अब आपके माइंड में आ रहा होगा सर ये P1 P3 तो यहां पे है ही नहीं, कहां से कहीं भी तो आपने रिलेशन में लिखा क्यों है। मैं बार बार बता रहा हूं बच्चों कि ट्रांजिटिव प्रूव करने के लिए हमारे पास 3 पेयर होने चाहिए। कौन से कौन से, A B, B C, A C. उसको हमें यहां पे क्या करना पड़ेगा, एज्यूम करना पड़ेगा कि हमारा P1 पॉलीगन जो है मान लो P2 के इक्वल है, ये तो हमें दे ही रखा है कि P1 और P2 की इक्वल साइड है। कोई तीसरा पॉलीगन मान लिया हमने P2 जो है वो P3 के इक्वल है, तो भाई P1 और P3 भी तो इक्वल अपने आप हो जाएंगे। बस यही चेक करना होता है, तो हो गया ट्रांजिटिव। ठीक है, क्लियर। उसके बाद what is the set of all elements in A related to the right angle triangle T with side 3, 4 and 5। हमें यहां पे क्या दे रखा है, साइड्स दे रखी हैं ट्रायंगल की 3, 4 एंड 5। तो हमें इसमें बताना है कि कौन सा पेयर हमारा क्या होगा, set of right angle triangle होगा। तो यहां पे हमें 3, 4, 5 दे रखी हैं, तो भाई तीनों क्या बन रहे हैं हमारे, ट्रिपलेट फॉर्म हो रहे हैं, तो ये तीनों क्या करेंगे, pair of right angle form करेंगे। तो यहां पे क्या लिखेंगे, given sides form a right angle triangle, right angle triangle, क्योंकि 3 4 5 का क्या होता है, ट्रिपलेट। ट्रिपलेट का मतलब होता है यहां पे पाइथागोरस थ्योरम अप्लाई हो सकती है। लार्जेस्ट साइड का स्क्वायर का, लार्जेस्ट साइड का स्क्वायर स्मॉलेस्ट साइड के स्क्वायर के सम के इक्वल होता है। तो यहां पे क्या कर सकते हैं हम, given sides form a right angle triangle, ये बात लिखनी है। क्लियर होगी बात। और यहां पे क्या लिख सकते हैं, ए सेट को हम set of all triangle in plane, right angle triangle form करेंगे और ये क्या होंगे, एक ही प्लेन में होंगे, ये सेट बन जाएगा। इस तरीके से आंसर लिख देंगे। ठीक है, कोई भी दिक्कत लगे आप मुझसे पूछ सकते हैं। अदरवाइज चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। Thank you students for watching your channel Nexa Classes.